नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे channel education point P K four U पे स्वागत है। आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कैलेंडर के वैसे सवाल जो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। पिछली वीडियो अर्थात पार्ट फोर में मैंने कुछ सवाल बता दिया था जिसमें कि डेट का दिन निकालते थे, तो वो एक अलग प्रोसेस था। आज जो आप सीखेंगे वो दूसरा प्रोसेस है। आप इन दोनों प्रोसेस से एग्जाम में कोई भी प्रोसेस का इस्तेमाल करके सवाल को आप बना सकते हैं। तो आइए चलते हैं बिना किसी देरी के सवाल की ओर। तो आज का जो वीडियो है इसमें कुछ ऐसे सवाल हैं जो कि आपको कुछ कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा, तो उस कन्फ्यूजन को भी आज हम क्लियर करेंगे। तो आइए चलते हैं पहले सवाल की ओर। तो इस सवाल को बनाने के लिए पहले कुछ कोड याद रखना पड़ता है, तो इस कोड को हम पहले याद कर लेंगे। तो इसमें पहले आपको मंथ का कोड मिलेगा, मंथ का कोड याद रखेंगे। तो यहाँ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर का सीरियल वाइज कोड दिया गया है। चौदह, चालीस, पच्चीस, जीरो तीन, इकसठ, छियालीस। आप इसे याद कर लें। उसके बाद कोड याद हो जाने के बाद ईयर कोड याद कर लें। ईयर कोड जो है आप आराम से बना भी सकते हैं, तो कुछ नहीं करना है। सोलह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ, उन्नीस सौ, चार चार का सीरीज बनाइए और ऊपर नीचे लिखिए। और कोड जो है हमेशा छः चार दो जीरो के ही सीरीज में चलता है, चाहे वो आप किसी का भी कोड बना रहे हो। अगर इसके बैक का बनाना हो कोड तो आप बारह सौ का भी बना सकते हैं, बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, और इसका कोड जो हो जाएगा आपका छः चार दो जीरो। इस तरह से आप हर एक ईयर का कोड बना सकते हैं। जब आप कोड बनाना सीख जाएंगे तो आप किसी भी ईयर का आप डेट निकाल पाएंगे। इसके लिए एक फार्मूला है, ये फार्मूला है। पहले आपको डेट रखना है, उसके बाद मंथ रखना है, जो मंथ का कोड आएगा वो रखना है, ठीक है। उसके बाद ईयर कोड लिखते हैं। उसके बाद ईयर में जो लास्ट डिजिट होता है टू डिजिट, उसे हम तोड़ कर लिखते हैं और उसमें चार से भाग देने के बाद जो भागफल आता है वो लिखते हैं। उसके बाद ओवरऑल सबको जोड़कर सात से भाग देकर ओड डेज निकाल लेते हैं। जो हमारा ओड डेज आता है वो हम संडे मंडे के अनुसार से काउंटिंग करके दिन बता देते हैं कि कौन सा दिन उत्तर होगा। तो इसमें जो पहला दिन माना गया है वो संडे माना गया है। अगर आप पिछली वीडियो देखे होंगे पार्ट फोर, तो उसमें संडे को जो है जीरो माना गया था और मंडे को एक माना गया था। तो आप दोनों विधियाँ से सीखना चाहते हैं तो सीख सकते हैं, नहीं तो एक विधि भी काफ़ी है।
तो आइए चलते हैं सवाल की ओर। पहला सवाल दिया गया है, दो मार्च 2020 को कौन सा दिन था? तो इसको बस फॉर्मूला पे पुट करना है। तो आइए फॉर्मूला क्या कहता है, पहले डेट लिखिए। तो हम पहले डेट लिख दिए। उसके बाद बोला है मंथ का कोड लिखिए। मंथ यहाँ मेरा मार्च है, मार्च का कोड क्या होता है? तो चार होता है, तो चार लिख दिए। उसके बाद ईयर लिखते हैं, ईयर कितना है, 2020 है, तो इसको हम तोड़ कर लिखेंगे। पहले 2000 लिखेंगे, उसके बाद 20 लिखेंगे, ठीक है। और आखिरी में क्या कहता है, 20 में जो है आप चार से भाग दीजिए और उसका भागफल लिखिए। तो 20 में जब आप चार से भाग देंगे तो कितना आएगा, पाँच आएगा। पाँच लिख दिए, बस हो गया। अब इस टोटल में आपको क्या करना है, सेवन से भाग दे देना है और जो ऑड डेज आएगा वही हमारा दिन बताएगा। तो आइए चलते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ का और ऑड डेज लिखना होगा, 2000 साल का ऑड डेज कितना आएगा, तो 2000 साल का ऑड डेज कितना है, जीरो आएगा। आप देख सकते हैं जाएगा चार दो छः हो जाएगा। 2000 का जब ऑड डेज रखेंगे तो सिक्स रखेंगे, ट्वेंटी लिखेंगे और फाइव लिखेंगे। तो इसको आप जोड़िए मत, सात से सिर्फ डिवाइड कर दीजिए, जो जो कट रहा है काट दीजिए। तो यहाँ तो कट नहीं रहा है कोई भी। तो बीस छः छब्बीस छः बत्तीस अब पाँच सैंतीस हो गया। सैंतीस में जब सात से भाग देंगे तो सात पचे पैंतीस, शेष जो हमारा आएगा रिमाइंडर दो आएगा, ठीक है। जब दो आएगा तो हमारा दिन जो हो जाएगा, अगर काउंटिंग करेंगे संडे मंडे से तो संडे को एक मानते हैं, मंडे को दो, तो हमारा दो दिन आया है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, मंडे। तो हमारा ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ ऐसे भी सवाल हैं जो कि कन्फ्यूजन है, तो चलते हैं अगले सवाल की ओर, जो कि आपको कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा, बट उसका भी सॉल्यूशन निकाल लेंगे। इन सवाल को आप देखेंगे, बाईस जनवरी 2020 को कौन सा दिन था, इसको चलिए बनाते हैं। बाईस जनवरी है तो यहाँ आप बाईस लिख देंगे, उसके बाद मंथ का कोड एक लिखेंगे, फिर 2020 है तो 2000 का कोड क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, लिख दिए। बीस लिखना है, बीस लिख दिए। उसके बीस में जब चार से भाग देंगे तो भागफल कितना रखना होगा, पाँच रखेंगे, ठीक है। टोटल में सात से भाग देते हैं, चलिए वो आखिरी में कर देंगे। अब चलिए यहाँ से छः और एक सात पूरे हैं तो कैंसिल आउट कर दिए। इस बाईस में जब सात से भाग देंगे तो और डेज कितना आएगा, वन आएगा। बीस में बाईस से सात से भाग देंगे तो कितना और डेज आएगा, सिक्स आएगा।
यहाँ से आपका कितना बच गया, पाँच बच गया। तो छः और एक यहाँ से सात मिल गया, ये कैंसिल आउट हो गया। तो आपका कितना बचा यहाँ पे, पाँच बचा। तो हमारा यहाँ पे कौन सा दिन आया, तो अगर संडे से काउंट करेंगे तो कौन सा दिन होगा, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. तो आपका जो उत्तर आता है थर्सडे आता है। तो क्या ये उत्तर सही है? तो ये उत्तर गलत है, यहाँ थर्सडे नहीं होगा। इसका सही उत्तर जो होगा एक दिन पहले होगा, अर्थात वेडनेसडे होगा। आइए जानते हैं ये ऐसा क्यों होता है, ये चीज़ जानते हैं। यहाँ देखिए 2020 दिया गया है जो कि लीप ईयर है, और लीप ईयर तभी यहाँ पे काउंट होता है जब मंथ जो है फरवरी पार किया हुआ होता है। तो यहाँ देखिए 22 जनवरी है, फरवरी तो पार हुआ नहीं है, जबकि 2020 को हम लीप ईयर मान लिए हैं। लीप ईयर के वजह से ही एक दिन यहाँ एक्स्ट्रा इंक्लूड हो गया है। तो इन चीज़ों पे आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे कौन सा मंथ है। यदि मंथ आपका लीप ईयर में जनवरी के आगे है, अर्थात फरवरी से भी आगे, मार्च से बाद है, तब तो कोई दिक्कत नहीं, आंसर जो आ रहा है वही देते हैं। लेकिन जब ये चीज़ें फरवरी को पार ना करता हो तो सही उत्तर देने के लिए हम एक माइनस कर देते हैं। तो हमारा यहाँ पे उत्तर आया था गुरुवार, लेकिन गुरुवार सही उत्तर नहीं होगा, तो एक दिन इसमें माइनस कर देंगे तो आएगा हमारा बुधवार। तो इसका सही उत्तर जो आ जाए हो जाएगा बुधवार हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। इस सवाल में भी आप देखेंगे जस्ट उसी तरह का सवाल है। तो पहले इसको आप बना लीजिए, उनतीस है उनतीस लिख दीजिए, फरवरी का कोड डाल दीजिए चार होगा, फिर दो हज़ार का कोड डाल दीजिए सिक्स होगा, उसके बाद ट्वेंटी लिखते हैं ट्वेंटी लिख दिए, उसके बाद ट्वेंटी में चार से डिवाइड करेंगे वो लिख देते हैं, पाँच आएगा तो पाँच भागफल लिख देते हैं। अब इसको सात से डिवाइड करते हैं तो उनतीस में सात से डिवाइड करेंगे तो आपका कितना रिमाइंडर आएगा, सात चौक अट्ठाईस, एक आएगा, चार तो कटेगा ही नहीं, छः भी नहीं कटेगा, बीस में जब सात से भाग देंगे तो छः आएगा, यहाँ से पाँच मिलेगा, तो छः और एक सात कट गया। अब यहाँ से कितना बचा, छः चार दस पाँच पंद्रह, तो इसमें सात से भाग देंगे तो कितना होगा, एक आएगा रिमाइंडर। तो इस अनुसार से जो आपका उत्तर आएगा संडे होगा। तो फिर यहाँ पे सवाल फंस जाता है, यहाँ ध्यान देना है शुरू में ही कि क्वेश्चन में कौन सा मंथ दिया गया है। अगर फरवरी पार कर चुका है तब तो ठीक है, जो आंसर आ रहा है संडे वही देते हैं। लीप ईयर होने के पर अगर लीप ईयर दिया गया है तो फरवरी देखेंगे पार है या नहीं। अगर पार है तो वही उत्तर हो जाता संडे ही। यहाँ देखेंगे फरवरी पार नहीं है तो हमारा जो उत्तर हो जाएगा एक दिन माइनस हो जाएगा। तो यहाँ एक दिन माइनस कर देंगे तो हमारा सैटरडे हो जाएगा। तो ऑप्शन पहला सही उत्तर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। इसमें बोला गया है बारह जनवरी 2016 को कौन सा दिन था। तो ये सवाल को मैंने पिछले वीडियो अर्थात पार्ट फोर में भी डाला था, तो वहाँ पे ये चीज़ें बताना मैं भूल गया था कि एक दिन माइनस करते हैं, तो उस सवाल को आप थोड़ा सुधार कर लीजिएगा, ठीक है। तो आइए चलते हैं इस सवाल में। यहाँ भी वही बात है, 2016 का साल है, लीप ईयर है, समझ गए, जनवरी दिया गया है, ये तो पार हुआ नहीं है फरवरी, तो इस सवाल में भी आपको एक माइनस करके उत्तर देना होगा। तो चलिए पहले बारह लिखेंगे फॉर्मूले के अनुसार से, पहले डेट लिखते हैं, डेट लिख दिए, उसके बाद मंथ कोड डालते हैं तो मंथ कोड वन होगा तो वन लिख दिए। उसके बाद 2016 है तो इसको 2000 लिखेंगे तो 2000 लिख दिए। उसके बाद 16 है 16 लिख दिए। फिर 16 में क्या करते हैं, चार से भाग देते हैं और जो भागफल आता है वो लिखते हैं। तो चार से भाग देंगे, भागफल जो आएगा वो लिखेंगे, चार लिखेंगे। तो इन चीज़ों को अब आगे लिखेंगे। बारह है बारह लिख दिए, एक है एक लिख दिए। दो हज़ार का कोड क्या आएगा, छः आएगा, छः लिख दिए। सोलह है सोलह लिख दिए, चार है चार लिख दिए, ठीक है। अब सात से भाग देकर इसका और डेज निकाल लेते हैं। बारह में भाग, यहाँ देख लीजिए छः एक सात यहाँ से कट रहा है, इसको काट दीजिए, जो जहाँ से कट रहा है काट दीजिए। तो सोलह और चार जोड़ेंगे तो बीस आएगा, जब सात से भाग देंगे बीस में तो और डेज यहाँ से आपका छः आ जाएगा, और यहाँ बारह में जब सात से भाग देंगे तो पाँच आ जाएगा, तो ग्यारह हुआ, तो आपका चार जो है और डेज आया।
तो इसके अनुसार से सही उत्तर आपका क्या हो जाएगा? संडे से काउंट करेंगे, संडे मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे आएगा। इसका जो उत्तर होना था वेडनेसडे होना था, लेकिन यहाँ देखेंगे लीप ईयर भी है और फरवरी से पास आउट भी नहीं है। जब नहीं ऐसा होता है तो इसका जो सही उत्तर होता है इसमें एक माइनस करके जवाब देते हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा ट्यूसडे। यदि यही चीज़ बारह जनवरी के बजाय मार्च होता, बारह मार्च, तब हम एक माइनस नहीं करते। ये चीज़ हम आपको बार बार बता रहे हैं ताकि आप इस चीज़ पर विशेष तरह से ध्यान दीजिए ताकि कभी गलती ना हो। ये चीज़ें बहुत सारे किताबों में नहीं लिखी है बातें। जब मैं ये सवाल बना रहा था तो कई बार इस तरह के सवाल में मिस्टेक हो जाता था। कैलेंडर का मोबाइल से डेट कुछ और बताता था जबकि रिजल्ट एक दिन ज़्यादा आता था। तो इन चीज़ों को मैंने पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट करेक्ट कर दिया है। तो उम्मीद है कि आप पूरी तरह से सीख गए होंगे। जिसका सही उत्तर आया आपका ट्यूसडे, पहला ऑप्शन। चलते हैं नेक्स्ट वीडियो की ओर। ये भी देखिए उसी तरह का सवाल है, आप खुद से भी बना सकते हैं। तो इसको बनाने का तो ज़रूरत नहीं है, आप खुद से आप बना लीजिए। इस सवाल को देखेंगे, इसमें तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है। उन्नीस सौ सैंतालीस है, ये तो लीप ईयर है ही नहीं, इसलिए इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। जो आएगा रिजल्ट वही जवाब दे देना है। बस ध्यान देना है लीप ईयर में फरवरी पास आउट है या नहीं, बस इस बात पर ध्यान देना है कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगर इस तरह का ना हो क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन हो तो, तो बहुत आसान से बन जाता है। इसमें क्या करेंगे, डेट लिखेंगे, डेट लिखे फिफ्टीन हो गया। फिर मंथ का कोड डालेंगे तो मंथ का कोड कितना हो जाएगा, चौदह चालीस पच्चीस जीरो तीन, तीन आएगा। फिर उन्नीस सौ है, उन्नीस सौ लिख दिए। फिर सैंतालीस है, सैंतालीस लिख दिए। फिर सैंतालीस में चार से भाग देते हैं और उसका भागफल लिखते हैं तो कितना आएगा, सैंतालीस में चार से भाग देंगे तो ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह बारह में कटेगा, ग्यारह लिख दिए। अब सबका क्या करना है, कोड लिखना है। तो उन्नीस सौ का कोड कितना हो जाएगा, तो उंगली पर अगर जोड़ते हैं तो सोलह सत्रह अठारह सौ उन्नीस सौ, उन्नीस सौ आता है चौथे पे, तो छः चार दो जीरो आएगा। तो उन्नीस सौ का कोड कितना आपका बन जाएगा, जीरो हो जाएगा। सैंतालीस में जब सात से भाग देंगे तो और डेट कितना आएगा, सात छः बयालीस, पाँच आएगा। जब ग्यारह में सात से भाग देंगे तो और डेट कितना आएगा, चार आएगा।
तीन में तो भाग लगेगा नहीं, तीन लिख देते हैं। पंद्रह में भाग देंगे तो एक आएगा। तब सात जहाँ जहाँ पुरता है उसको कैंसिल आउट कर दीजिए, ये कट गया। पाँच एक छः मिला आपका और डेज। तो छः जब काउंट करेंगे संडे मंडे से तो कौन सा डेट आता है? Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday आता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका? फ्राइडे हो जाएगा। तो फ्राइडे इसमें दिया गया है ऑप्शन थ्री में। तो उम्मीद है कि आप इस सवाल को अच्छी तरह से सीख गए होंगे। अब आएंगे अगली वीडियो में कुछ नए और महत्वपूर्ण सवाल के साथ, जो कि प्रीवियस ईयर में पूछा गया सवाल होगा। अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगता है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें। धन्यवाद।